Hello everyone, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे, खुश होंगे, स्वस्थ होंगे। आज की जो रीडिंग है सुबह सुबह की हम करने वाले हैं, देखेंगे कि आपके जो पार्टनर हैं आज सुबह सुबह आपसे क्या कहना चाहते हैं। ठीक है, रीडिंग का टॉपिक हमारा यही रहेगा और पूरी तरीके से हम देखने वाले हैं कि क्या रहेगा आपके पार्टनर की फीलिंग्स, आपके पार्टनर की इमोशंस, वो क्या कहना चाहते हैं, वो हम उसके ऊपर ज़्यादा फोकस करने वाले हैं। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की अपनी ये रीडिंग। देखते हैं कि क्या कार्ड्स बताते हैं हमें आपके बारे में और क्या कुछ एनर्जीज हैं जो कि आपको जानने की ज़रूरत है। ओके, सो स्टार्ट करते हैं। ध्यान रखिएगा कि ये रीडिंग एक जनरल रीडिंग है, कलेक्टिव रीडिंग है, इस बात का पूरा ख्याल रखना है आपको। और साथ ही साथ अगर आप tarot क्लासेस ज्वाइन करना चाहते हैं, tarot की क्लासेस लेना चाहते हैं, वो भी मुझसे एकदम डीप में सीखना चाहते हैं tarot कार्ड रीडिंग, जिसमें आपकी रेगुलर क्लासेस चलेंगी, रेगुलर, ठीक, संडे को भी छुट्टी नहीं रहेगी आपकी। <laughs> वैसे ही कुछ क्लासेस चलेंगी पूरे वन मंथ, और वन मंथ में हम ऐसा tarot रीडिंग सीखेंगे कि आप मेरी तरह आप किसी और की भी रीडिंग कर सको। ठीक, तो अगर आप चाहते हैं कि आप भी एक tarot कार्ड रीडर बने तो आप ज़रूर कांटेक्ट कर सकते हैं। स्क्रीन पे दिए गए नंबर पे कांटेक्ट करके फ़ीस की जानकारी ले लीजिए और वहाँ से इनरोलमेंट कर लीजिए। ठीक, चलिए करते हैं रीडिंग को स्टार्ट। फोकस कीजिए आप कार्ड्स के ऊपर, गाइड करें angels. Okay, family room, despair, number thirty two, number twenty one, expectation, Just a minute, two cards निकले हैं यहाँ पे, change and occupation. Number nine, number thirty four. Okay, bottom of the deck है इस डेक से सडन वेल्थ। ओके, इस डेक से भी मैं निकाल रही हूँ। नंबर एट, फोर्टी वन। नंबर ध्यान में देना और नंबर को रिलेट करो अपनी लाइफ से, अगर हो सके तो ज़बरदस्ती मत कीजिएगा, ठीक है। Twenty seven, twenty and last card fourteen. Okay, bottom of the deck है नंबर टू। वाओ, क्या बात है। दोनों ही कार्ड जो आए हैं एकदम क्लियर बता रहे हैं। सबसे पहले तो इस डेक की बात करती हूँ और फिर से इस डेक की भी बात करूँगी। तो सबसे पहले तो मुझे दिख रहा है ट्रिपल सेवन, ट्रिपल सेवन जो कि है एंजल नंबर, जो कि है किस्मत का ताला, किस्मत की चाबी, किस्मत है ये। तो यस, यहाँ पे दिख रहा है कि आपके पार्टनर आपको अपनी किस्मत समझते हैं, आपको अपनी डेस्टिनी समझते हैं ये पर्सन, और डेस्टिनी में आप हो तो ये जो है आपसे मिलेंगे और आप इनसे मिलेंगे। डेस्टिनी पे काफ़ी ज़्यादा ट्रस्ट है आपके पार्टनर को। ऐसा फील होता है जैसे कि किस्मत का पहिया कभी तो साथ देगा, किस्मत कभी तो साथ देगी। आपके पार्टनर की थिंकिंग ऐसी है कि किस्मत कभी भी साथ देगी, कभी भी तो साथ देगी, कभी भी। आपके पार्टनर का ऐसा भी मानना है कि किस्मत में ही था तभी आप इनसे मिले हो और ये आपसे मिले हैं। अगर किस्मत में नहीं होता तो ना आप इनसे मिले होते, ना वो आपसे मिले होते। यस, मुझे ऐसी फीलिंग्स, ऐसी वाइब आती हैं कि आप दोनों के रिलेशनशिप में सबसे पहले तो यहाँ पे एक दिख रहा है जैसे कि टेंशन से भरा व्यक्ति जो कि यहाँ पे दिख रहा है आपको कार्ड में, एकदम टेंशन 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 वो वाला सीन बन रखा है यहाँ पे।
आपके पार्टनर काफ़ी परेशान हैं, ठीक है। ये पर्सन की स्थिति को मैं देखूं तो ये पर्सन मुझे काफ़ी परेशान दिखाई दे रहे हैं, मेंटली, फिज़िकली, हर तरीके से परेशान। क्योंकि यहाँ पे एक सैड सी एनर्जी आ रही है, जैसे अपनी ज़िंदगी से थक से गए हैं, जैसे अपनी ज़िंदगी में एकदम से अब हार से गए हैं कि मेरे कुछ करने से नहीं हो सकता, मेरे कुछ भी स्टेप लेने से ये रिलेशनशिप सही नहीं हो सकता, चाहे ये पर्सन कुछ भी करे ये रिलेशनशिप सही नहीं हो सकता। इस पर्सन की एनर्जी ऐसी मुझे फील हो रही है। सो yes, यहाँ पे ऐसा दिख रहा है जैसे कि काफ़ी ट्राई करने के बाद से, काफ़ी मेहनत के बाद से, काफ़ी कुछ चीज़ों को ऑब्जर्व करने के बाद से यहाँ पे यहाँ पे ये दिखता है जैसे कि आपके पार्टनर काफ़ी सैड सी एनर्जी में है। देख रहे हो यहाँ पे काफ़ी तकलीफ़, काफ़ी पेन और काफ़ी टाइम से, ये कोई शॉर्ट टाइम से नहीं है। आपके पार्टनर की आंखों में आंसू मैं देख पा रही हूँ, वो भी प्यार में जो पेन है उसको जो है ये पर्सन बर्दाश्त करते हुए दिखाई दे रहा है। ऐसा लगता है जैसे कि ये पेन जो है ना कई टाइम से, मतलब सालों से ये पर्सन बर्दाश्त कर रहे हैं आपके साथ। यस, ये पर्सन का शरीर मर चुका है, ये पर्सन का शरीर मर चुका है, लेकिन इनकी आत्मा, ठीक है, सॉरी आई थिंक मैंने गलत बोल दिया, इनकी <laughs> आत्मा मर चुकी है, शरीर जिंदा है तो क्या हुआ, ऐसा दिख रहा है मुझे। ये पर्सन काफ़ी ज़्यादा तकलीफ़ में है, काफ़ी पेन में है, इतनी ज़्यादा पेन में है कि ये पर्सन अपनी पेन को किसी से बता नहीं सकते हैं। ये पर्सन को आप आ, ये इस पर्सन ने आपको बहुत हर्ट किया है। ये पर्सन को ये भी आइडिया है कि इस पर्सन ने आपको बहुत हर्ट किया है, अपनी चालाकियाँ बहुत दिखा दी, अपने आ, अपने बारे में आपको बहुत बता दिया। होता है ना कि बहुत चालाकियाँ कर ली, अब तुम्हारी चालाकियाँ निकलेंगी, ठीक है, तुम्हारा कर्मा तुम्हें जो है बताएगा। सो यस, आपका जो बोला हुआ वर्ड है, है ना, वो अब आपके पार्टनर को याद आ रहा है। यहाँ पे आप वेट कर रहे हो अपने पार्टनर का, एकदम से, जैसे कि आपने ये वो सपना देखा है महल बनाने का, अपना एक खूबसूरत सा महल बनाने का, वो सपना पूरा ही नहीं हो रहा है, वो पूरा ही नहीं हुआ वो सपना, वो पूरा कैसे होगा सपना।
मुझे यहाँ पे यही दिख रहा है कि ये पर्सन का सपना रहा है, सपने में ये पर्सन रहे हैं और सपने को ये जो पर्सन है ना जीने लगे हैं। ये पर्सन की एनर्जी बताती है कि ये पर्सन भी जो है ना इस पर्सन का दिख रहा है जैसे कि इस पर्सन को भी डेप्थ में जाना है, एकदम से गहराई में जाना है कि आपको क्या चाहिए, आप क्या एक्सपेक्ट करते हो, क्योंकि यहाँ पे एक्सपेक्टेशंस की भी कार्ड्स है ना। सो यहाँ पे क्लियरली दिख रहा है कि आपकी एक्सपेक्टेशंस देखनी है आपके पार्टनर को, एक्सपेक्टेशंस आपकी क्या है इस रिश्ते से, इस पर्सन से, वो सब कुछ, वो सब कुछ है ना यहाँ पे देखना है। आपके पार्टनर के अंदर दिख रहा है जैसे कि ये पर्सन जो बदलाव चाहते हैं वो बदलाव लेकर के आएंगे और यही लेकर के आएंगे। ये पर्सन की एनर्जी बताती है। ये पर्सन का ऐसा मानना है कि जो भी मुझे बदलाव चाहिए अपनी लाइफ में, मुझे अपने रिलेशनशिप में जो भी बदलाव चाहिए ये मैं लेके आ सकता हूँ, मैं लेकर के आऊँगा। आपके पार्टनर की है एनर्जी। आपके पार्टनर जो है चाहते हैं कि सब कुछ, सब कुछ, सब कुछ बैलेंस करूं मैं, सब कुछ बैलेंस करूं, शुरू से लेकर अभी तक जितनी खराबियां हुई हैं उन सबको जो है ना मैं बैलेंस करूं। क्यों? क्योंकि यहाँ पे दिखता है जैसे कि आपके पार्टनर ने कुछ सोचा नहीं, समझा नहीं, आपको बस पेन देते गए, देते गए, देते गए, एक तरीके से आपको तोड़ के रख दिया, तोड़ के रख दिया है ना इस पर्सन ने आपको। मुझे यहाँ पे ये दिख रहा है कि आ, आपके और आपके पार्टनर के बीच में आ, जो एक होता है ना कि आ, समझ नहीं आता है कि ये पर्सन क्या कहे आपसे, क्या कुछ कहे, क्या कुछ बोले। एक तरफ आपसे एक नई शुरुआत करने की उम्मीद लगाए बैठा है ये पर्सन, एक तरफ एक नई शुरुआत करने की चाहत है इस पर्सन को, लेकिन वो चाहत जो है आ, कैसे पूरी होगी, ये पर्सन को लगता है कि मैं उससे कुछ बोल नहीं पाऊँगा। इनको बोलने में भी प्रॉब्लम आ रही है, मतलब आपका सामना करना, आपके इतने टाइम से इंतज़ार को है ना कहीं बदलना, ये पर्सन की एनर्जी बता रही है। इस पर्सन को लगता है कि क्या मैं उस उन सारी चीज़ों को आ, समझ पाऊँगा या उन सारी चीज़ों को मैं दे पाऊँगा। आपके पार्टनर की फीलिंग्स दिख रही है मुझे, आपके पार्टनर का वो प्यार, वो आपके पार्टनर की फीलिंग्स, आपके पार्टनर के इमोशंस मुझे काफ़ी ज़्यादा क्लियर हैं।
मुझे दिख रहा है कि आपके पार्टनर आपसे कहना चाहते हैं कि आप इनके दिल की बातें समझो, क्योंकि ये पर्सन आपको अपना मैसेज है ना पहुंचाना चाहते हैं। ये पर्सन आपसे जो भी है ना दिल की बातें, ये पर्सन डायरेक्टली नहीं बोलेंगे, क्योंकि यहाँ पे दिख रहा है कि इनको मीटिंग भी करनी है, आपसे मिलना है, स्पेशली फैमिली से बातें करने के लिए, फैमिली को लेकर के बातें करने के लिए, या इस रिश्ते का आगे का फ्यूचर कैसे आप दोनों जो है डिसाइड करेंगे, उन सारी चीज़ों को लेकर के जो है ना ये पर्सन सोचते हुए दिखाई दे रहे हैं। ये पर्सन को बोलना है आपसे कि यस, तुम भी सोचो, मैं भी सोचता हूँ, है ना। सोचना काफ़ी ज़्यादा कंपलसरी है, बहुत ज़्यादा कंपलसरी है। सोचना बहुत ज़्यादा जो है डिपेंड रखता है ना, है ना। तो सोचने से ही जो है ना यहाँ पे सारी चीज़ें होंगी। और मुझे जहाँ तक दिखता है कि ये पर्सन एक एक करके आपसे अपने दिल की हर एक बात है ना यहाँ पे एक लेटर के थ्रू जो है या एक मैसेज के थ्रू जो है ये पर्सन पहुँचा सकते हैं। मुझे दिखता है जैसे कि आप दोनों की लव स्टोरी कैसे स्टार्ट हुई थी, आपका रिलेशन कैसे स्टार्ट हुआ था, वो सारी बातें जो है ना ये पर्सन लिख करके भेजेंगे आपको। ऐसा लगता है जैसे ये पर्सन बहुत ज़्यादा कुछ करने वाले हैं, बहुत ज़्यादा कुछ जो है ना ये पर्सन कर सकते हैं, बहुत सारी कुछ चीज़ें दे सकते हैं ये पर्सन। ये पर्सन ये पर्सन एक नई शुरुआत करना चाह रहे हैं। और देखिए नो कांटेक्ट में हैं अगर आप लोग, तो यहाँ पे क्लियर दिख रहा है कि इस पर्सन को जो एक नई शुरुआत करनी है ना, वो आपसे कहना चाहते हैं कि क्या फिर से वो हम पीसफुल प्यार, मोहब्बत और वो सारी चीज़ें हम कर सकते हैं क्या? क्योंकि यहाँ पे दिख रहा है कि आपके रिलेशनशिप में जो है वो ग्रोथ, वो एक जो एक होता है ना कि एंजल की ब्लेसिंग्स है ना, तो एंजल की ब्लेसिंग्स भी चाहिए आपके पार्टनर को। ऐसा लगता है जैसे कि आपको जैसे जन्नत की सैर कराना चाहता है ये पर्सन आपको, ठीक है। मैं देख पा रही हूँ कि ये जो पर्सन है एकदम से जन्नत को फील कर रहे हैं। जन्नत एक होता है ना कि आ, आपके साथ इतने सारे सपने हैं कि ऐसे करना है, वैसे करना है, बहुत सारी कुछ चीज़ें इस पर्सन ने डिसाइड कर रखी हैं, बहुत सारी कुछ चीज़ें। ऐसा लगता है कि जैसे कि आपके साथ ही जो है सो है, बाकी दुनिया कुछ भी करे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, दुनिया में क्या हो रहा है कैसे हो रहा है बिल्कुल भी कुछ भी नहीं फ़र्क पड़ता है, कुछ भी नहीं, है ना। सो यहाँ पे दिख रहा है कि आपके और आपके पार्टनर के बीच में वो मोहब्बत जो है आ, मतलब उमड़ रही है आपके पार्टनर के दिल में, आप आपसे अपने दिल की बातें कहने के लिए, है ना। सो वो चीज़ें क्लियरली दिखाई दे रही हैं। सो ये आज सुबह की फीलिंग्स रही हैं। चलिए अब हम उनके मैसेजेस को देखते हैं कि क्या मैसेज देना चाहते हैं आपके पार्टनर आपसे।
क्या मैसेज देना चाहते हैं मेरे व्यूवर्स को, मेरे उनके पार्टनर? पहला मैसेज आ चुका है। ओके, मैं यहाँ पे कार्ड लगाती हूँ, ठीक है। फिर मैं आपको एक ही बार सारे मैसेजेस का जो है ना मतलब बताऊंगी, ठीक है। Okay, bottom of the deck, I miss you terribly. Hmm so missing energy काफ़ी ज़्यादा है, काफ़ी हाई लेवल की मिसिंग एनर्जी है, काफ़ी हाईली ये पर्सन आपको मिस करते हुए दिखाई दे रहे हैं। मुझे यहाँ पे यही दिख रहा है कि ये पर्सन आपको जिस तरीके से मिस करते हैं ना, बहुत अलग है, बहुत आ, जिसे कहते हैं ना कि दुनिया का वो आ, दुनिया का वो आ, प्यारा इंसान है ना, वो आप हो। मुझे यहाँ पे ये दिख रहा है इनके लिए, ठीक है। Okay, I am falling out of love with you. So ये पर्सन ये पर्सन आपसे बहुत प्यार करते हैं, लेकिन ये जानते हैं कि रिश्ता बिगड़ चुका है, ठीक है, रिश्ते में मेहनत करनी पड़ेगी। यहाँ पे दिख रहा है कि ये पर्सन आपसे बहुत प्यार करते हैं, ये पर्सन कह रहे हैं कि मैं बहुत प्यार करता हूँ। हालांकि ये पर्सन अभी ध्यान नहीं दे रहे हैं, कभी-कभी क्या होता है कि ये पर्सन अपनी अटेंशन नहीं दे रहे हैं, लेकिन ये पर्सन चाहे कितने भी बिजी हो, ये पर्सन आपसे प्यार करते हैं। इनके पास दुनिया का कोई भी काम आ जाए, बट ये पर्सन आपसे प्यार करते हैं, ये पर्सन आपसे प्यार करते हैं, ठीक है। मैं देख पा रही हूँ कि यहाँ पे आ, जो दिख रही है ना कि एनर्जी ऐसी बताती है कि ये पर्सन रिलेशनशिप को सही करने की चाहत भी रखते हैं और इन्होंने सोचा भी है कुछ जो कि बहुत स्पेशल है, जो कि बहुत ही ज़्यादा स्पेशल है। ऐसा मुझे फील होता है ना कि इस रिश्ते में जो कमियां हैं सबसे पहले वो देखने की कोशिश आपके पार्टनर कर रहे हैं। यस, ऐसा दिख रहा है मुझे। ओके, ये पर्सन आपको मैनिफेस्ट करने की भी जो है ना ट्राई कर रहे हैं, क्योंकि यहाँ पे दिख रहा है टेम्परेंस की एनर्जी और यहाँ पे मैसेज भी है इनका। सो यस, ये जो पर्सन है मैनिफेस्ट कर रहे हैं आप दोनों के रियूनियन को, रियूनियन हो जाए, आप दोनों के बीच में बैलेंस हो जाए, आप दोनों एक दूसरे को और ज़्यादा डीपली समझने लगो, और ज़्यादा डीपली एक दूसरे को जानने लगो, और ज़्यादा डीपली एक दूसरे को फील करने लगो, वो एनर्जी दिख रही है मुझे।
ये पर्सन कह रहे हैं कि आपने इनका दिल क्यों तोड़ा। एट ऑफ कप्स, यस, एकदम से दिख रहा है कि आ, ये पर्सन आपसे सवाल करते हुए दिखाई दे रहे हैं। आपकी किसी बात का बुरा भी लगा है इस पर्सन को, जो कि ये पर्सन पूछते हुए दिखाई दे रहे हैं कि आपने ऐसा किया क्यों, क्या कसूर था, क्या कसूर था मेरा, ठीक। सो ये एनर्जी दिखती है कि कसूर इनको जानना है कि कसूर था क्या, आखिर बताओ मुझे, ऐसा कुछ तो किया नहीं था मैंने और ये सारी चीज़ें हो गई मेरे साथ। सो यस, ये जो पर्सन है ना, काफ़ी कुछ चीज़ें करते हुए दिखाई दे रहे हैं। चैरियट की एनर्जी है, चैरियट के साथ जो कार्ड आया है ये बता रहा है कि ये पर्सन काफ़ी कुछ चीज़ें ट्राई कर रहे हैं, ठीक है। आ, ये पर्सन प्रे कर रहे हैं ताकि आपकी किस्मत मतलब इनके साथ जुड़ जाए और इनकी किस्मत आपके साथ जुड़ जाए और बहुत जल्दी जुड़ जाए, बहुत ही ज़्यादा जल्दी जुड़ जाए। ये पर्सन कहना चाहते हैं कि बैलेंस होगा हम दोनों के बीच में, सब कुछ सही होगा, सब कुछ बैलेंस होगा, बस हम दोनों एक दूसरे के साथ आने चाहिए, ठीक। सो ये पर्सन को नींद भी नहीं आती है आपके बगैर, ये पर्सन बिल्कुल भी नींद सो नहीं पाते हैं, बिल्कुल भी सो नहीं पाते हैं। एस ऑफ कप्स, एकदम से ये पर्सन आपसे एक नई शुरुआत चाहते हैं, इसीलिए ये पर्सन रात को सो नहीं पाते हैं। टेन ऑफ कप्स का card bottom of the deck. So yes, ये पर्सन को नींद नहीं आती है, सुकून नहीं आता है, चैन नहीं आता है आपके बगैर। ये पर्सन कैसे सोएंगे, कैसे रहेंगे, है ना, ये पर्सन की फीलिंग्स मुझे दिख रही हैं, ठीक है। सो ओवरऑल रीडिंग में मुझे uh, यही दिख रहा है आपके कार्ड्स में। आई होप रीडिंग आपके साथ रेजोनेट की होगी। सो रेजोनेट की है तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, वीडियो को लाइक कर सकते हैं, और अगर आप मुझसे पर्सनल tarot रीडिंग लेना चाहते हैं या आप tarot कार्ड रीडिंग सीखना चाहते हैं उसके लिए भी कांटेक्ट कर सकते हैं। मिलते हैं फिर आपसे किसी नई रीडिंग में, तब तक के लिए बाय बाय।